बाहर से क्रिस्पी, अंदर से इतने मुलायम कि मुंह में जाते ही घुल जाएं। आज हम बनाएंगे डिलिशियस मलाई कोफ्ते की recipe. इसे आपने होटल या रेस्टोरेंट्स में बहुत बार खाया होगा, इसकी recipe भी कई जगह देखी होगी, लेकिन बनाने में लगता है मुश्किल होगा। तो चलिए आपके लिए shwetazcookbook में मैं आज लेके आई हूँ बहुत ही आसानी से बनने वाले डिलिशियस मलाई kofta. Recipe पसंद आए तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। 200 ग्राम पनीर को कस के रख लिया है। साथ ही में मैंने लिया है एक बड़े साइज का उबला हुआ आलू। अगर बड़े साइज का नहीं है तो आप दो छोटे उबले आलू ले सकते हैं। जब आलू और पनीर आप कस लें, दोनों को मिलाएंगे और उसमें मिलाएंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर, और बिना पानी के इसको आप गूंथ लेंगे। अगर आपको लग रहा है कि ये सही से नहीं गूंथ पा रहा है, बाइंडिंग नहीं हो रही है, तो आप इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और ऐड कर लें। मीडियम टू हाई फ्लेम पे कोफ्तों को तल लेंगे। हल्के हाथों से इनको चलाते रहें जिससे कि सारी तरफ से ये इक्वली कुक हो जाएं। देखिए कितने बढ़िया क्रिस्पी कोफ्ते हमारे तल के रेडी हो गए हैं। रंग भी इनका बहुत बढ़िया आ गया है। अब ग्रेवी की तैयारी करते हैं। एक बड़े साइज के प्याज को पतला और लंबा काटेंगे। साथ ही में चार मीडियम साइज के टमाटरों को भी पतला लंबा काट लेंगे। तेल मैंने जिसमें कोफ्ते तले थे वही लिया है और उसको कम कर लिया है। उसमें जीरा, खड़े मसाले मिलाएंगे, कुछ देर चलाएंगे, बढ़िया खुशबू आने लगे तो उसमें लहसुन की कलियां, अदरक और लंबा कटा हुआ प्याज उसमें मिला के उसको भून लेंगे। जब प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब उसमें मगज के बीज और काजू मिलाएंगे। अगर आपके पास मगज के बीज नहीं है तो आप काजू की क्वांटिटी बढ़ा दें, लगभग डबल कर दें। काजू, मगज के बीज और प्याज को थोड़ी देर और भूनने के बाद उसमें जो हमने पतले लंबे कटे हुए प्याज थे वो मिला देंगे और साथ में मसाला मिला के उसको अच्छे से भूनेंगे जब तक कि टमाटर बिल्कुल गल जाएंगे। गैस बंद करेंगे और इसको हल्का ठंडा होने पर पीस के रख लेंगे। तो ये मसाला मैंने पीस के साइड में कर लिया है। अब कढ़ाई में जिसमें हमने मसाला भूना था, थोड़ा मक्खन और कश्मीरी लाल मिर्च मिक्स करेंगे ग्रेवी को बढ़िया रंग देने के लिए। देखिए अच्छे से जब मिक्स हो जाए कुछ इस तरीके से, तो एक छलनी की हेल्प से हम सारा मसाला जो हमने पीसा है उसको छान लेंगे। छानना इसको इसलिए जरूरी होता है क्योंकि हमने इसमें साबुत मसाले जो डाले थे उनके छिलके या कोई बीज अगर रह गए हैं तो वो निकल जाएंगे और ग्रेवी को स्मूथ टेक्सचर मिल जाएगा। आप चाहें तो इसको अवॉइड भी कर सकते हैं, लेकिन छान लें तो ज्यादा अच्छा है। दो से तीन बार मैंने इसमें पानी भी मिलाया था क्योंकि ग्रेवी जो है, ये जो पिसा हुआ हमारा मसाला है वो थोड़ा थिक है, तो पानी जरूरी है इसमें मिलाना। तो बस बढ़िया तरीके से मैंने इसको छान लिया है और देखिए लास्ट में छिलके वगैरह कुछ इस तरीके से बच गए हैं। अब ये हमारे किसी काम का नहीं है तो इसको हम फेंक देते हैं।
ग्रेवी को दो से तीन मिनट तक पकाना है। अगर आपको ये गाढ़ी लग रही है तो इसमें गर्म पानी आप अपने हिसाब से मिला लें, यानी कि जितना पतला या जितना थिक आप इसको रखना चाहते हैं, लेकिन ध्यान रखें गर्म पानी मिलाएँ। दो चम्मच क्रीम या घर की मलाई को फेंट लें और इसमें मिला दें। दो तीन उबाल आने तक इसको पकाएँ और आपकी ग्रेवी रेडी है। कोफ्ते इसमें कभी भी पहले मिला के नहीं रखें, नहीं तो कोफ्ते गल जाएँगे या बाहर की जो क्रिस्पी लेयर है उसका फ्लेवर नहीं आएगा। तो इसलिए मैं हमेशा कोफ्ते जब सर्व करना होता है उसी समय इस ग्रेवी में मिला देती हूँ। इसको आप सर्व करें, गर्मा-गर्म इसको एंजॉय करें और आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you for watching. Bye bye.